हेलो दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे सभी तरह की Creams, ointment, जेल्स के बारे में, जिसमें हम डिस्कस करेंगे antifungal cream, anti bacterial cream और डर्मल cream और fairness cream, सभी तरह की Creams के बारे में हम जानेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले हमारी cream आती है सिप्लाडिन cream, जो कि एक एंटीसेप्टिक cream होती है। इसका जो इस्तेमाल किया जाता है वो जल जाने पर, आप देख सकते हैं पिक्चर में, अगर कोई जल जाता है तो उस कंडीशन में इसका इस्तेमाल किया जाता है, या फिर चोट लग जाने पर, किसी के चोट लग जाती है तब भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, या फिर माइनर कट, अगर छोटा मोटा कट लग जाता है हाथ पर, पैर पर, कहीं पर, तब भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। फिर हमारी अगली cream आती है betnovate n और बेटनोवेट सी। ये दोस्तों betnovate n और बेटनोवेट सी में क्या फ़र्क होता है ये हम आपको बता दें। जो एन होती है इसके अंदर नियोमाइसिन होता है, जो कि एक एंटी बैक्टीरियल cream होती है, और जो बेटनोवेट सी होती है ये इसके अंदर जो है क्लोरिकोनोल होता है, ये एक antifungal cream होती है। और दोनों के अंदर बीथामेथासोन सेम होता है, तो ये दोनों जो है एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल दोनों तरह की cream होती है। और इसका जो इस्तेमाल किया जाता है वो किया जाता है सेरोसिस में। दोस्तों सेरोसिस जो होती है पपड़ी जम जाने को कहते हैं। जैसे कि आप ये इमेज में देख सकते हैं, स्किन के ऊपर पपड़ी जम जाती है तो इसको जो है सेरोसिस बोलते हैं। या फिर एक्जाइमा, एक्जाइमा का मतलब दांत खात खुजली, दांत खात खुजली में इसका इस्तेमाल किया जाता है। या फिर इंसेक्ट बाइट, इंसेक्ट बाइट का मतलब कीड़ा काट लेता है। आप देख सकते हैं तो पिक्चर में कि अगर कीड़ा कोई काट लेता है, मच्छर मक्खी या कोई भी कीड़ा काट लेता है, तब भी इसका इस्तेमाल किया जाता है दोनों Creams का। फिर दोस्तों हमारी आती है बर्नोल cream. ये जलने में काम आती है। जब कोई फर्स्ट डिग्री और सेकंड डिग्री की कंडीशन में जल जाता है तब इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों फर्स्ट डिग्री और सेकंड डिग्री का मतलब ये होता है जैसे हमारी स्किन होती है, खाल होती है, इसकी तीन लेयर होती है, जिसमें सबसे पहली एपिडर्मिस, बीच वाली डर्मिस और लास्ट वाली हाइपोडर्मिस। जो हमारी पहली डर्मिस होती है ये जल जाती है तो इसको हम कहते हैं फर्स्ट डिग्री जलना। और अगर साथ में बीच वाली भी जल जाती है डर्मिस तो इसे हम कहते हैं सेकंड डिग्री जलना। और अगर तीसरी भी जल जाती है लास्ट वाली तो इसको हम कहते हैं थर्ड डिग्री जलना। तो ये जो है फर्स्ट डिग्री और सेकंड डिग्री जलने में काम आती है। फिर अगली हमारे आती है ल्यूलिकोनाजोल cream. दोस्तों ये ल्यूलिकोनाजोल cream जो होती है ये एक antifungal cream होती है। जिस भी मेडिसिन के पीछे आपको जोल लिखा दिखाई दे जाए, आपका इसका मतलब होता है कि ये एक antifungal cream होती है। ये जो इस्तेमाल में ली जाती है ये वो एथलेटिक्स फूड में ली जाती है। दोस्तों एथलेटिक्स फूड का मतलब होता है पैरों के पंजों के बीच में जो इन्फेक्शन हो जाता है उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। या फिर रिंग वॉर्म। दोस्तों रिंग वॉर्म का मतलब होता है दाग, दाग पड़ना, बॉडी के ऊपर चकत्ते पड़ना, उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। फिर हमारी अगली cream आती है ओमनी जेल cream. दोस्तों ये ओमनी जेल cream जो होती है ये एक पेन किलर cream होती है जो कि दर्द को दूर करने का काम करती है। जैसे कि ये मस्कुलर पेन में काम करती है, मतलब बॉडी के अलग अलग पार्ट में जो दर्द होता है, कंधा, घुटना, कोहनी, जहाँ भी दर्द होता है वहाँ पर इसका इस्तेमाल किया जाता है। या फिर जॉइंट पेन, हड्डियों के जो जॉइंट होते हैं, घुटना, कोहनी, उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। या फिर स्प्रेन पेन, दोस्तों स्प्रेन पेन का मतलब होता है मोच का दर्द, मोच के दर्द में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। फिर नेक्स्ट आती है हेडेसना cream. दोस्तों हेडेसना cream जो होती है इसका इस्तेमाल जो किया जाता है वो पाइल्स में किया जाता है। पाइल्स मतलब बवासीर में इसका इस्तेमाल किया जाता है। या फिर एनल फेचुला, एनल फेचुला में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों एनल फेचुला जो होता है इसको हम हिंदी में भगंदर बोलते हैं। तो दोस्तों जो हमें पाइल्स होती है, बवासीर होती है, इसमें क्या होता है कि इसके अंदर जो ये ब्लड की वेसल्स होती है ये हमारी जो है पोटी की वजह से फ्रैक्चर हो जाती है, इनमें से ब्लड निकलने लगता है जो कि पोटी में आने लगता है। तो ये जो है cream यहाँ पर लगाई जाती है, अप्लाई की जाती है, जिससे जो है काफ़ी ज़्यादा राहत मिल जाती है। और इसका दूसरा काम जो होता है एनल फैक्चुला में होता है, मतलब भगंदर में, जब हमारी जो पोटी का रास्ता होता है इसके बीच में से कोई और रास्ता निकल जाता है, अलग जगह पोटी स्टोर होने लगती है, तो इसको हम भगंदर बोलते हैं। तो इसमें भी ये काफ़ी ज़्यादा रिलीफ देती है। फिर हमारी नेक्स्ट नेक्स्ट आती है दोस्तों लोमेला cream. दोस्तों ये लोमेला cream जो होती है ये मेलाज्मा में काम आती है। जब महिलाओं को प्रेगनेंसी के टाइम होता है महिलाओं को, तो उनके चेहरे पर चकत्ते बनने लगते हैं, मेलाज्मा होने लगता है, जैसे आप ये पिक्चर में देख सकते हैं। तो इस कंडीशन में इसका इस्तेमाल किया जाता है। या फिर डार्क स्पॉट, जब महिलाओं के या किसी पुरुष के किसी के भी डार्क स्पॉट बन जाते हैं गर्मी के कारण, तब भी जो है उस कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। फिर आती है हमारी सोफ्रामाइसिन cream. दोस्तों ये सोफ्रामाइसिन cream जो होती है ये एक एंटीबैक्टीरियल cream होती है, जिसका काम होता है बैक्टीरिया इन्फेक्शन को दूर करना। और दूसरा काम होता है माइनर कट, अगर कहीं बॉडी पे कट लग जाता है छोटा मोटा, उसको दूर करने का भी ये काम करती है। या फिर स्कॉर्पियन बाइट, अगर किसी के बिच्छू काट लेता है तो जहाँ बिच्छू ने काटा है, जहाँ डंग मारा है, उस जगह पर हम इसे लगा देते हैं तो काफ़ी ज़्यादा रिलीफ मिल जाता है। फिर नेक्स्ट आती है थर्मोफोब cream. दोस्तों ये थर्मोफोब cream जो होती है इसका जो काम होता है वो थर्मोफोटिस में होता है। दोस्तों ये थर्मोफोटिस जो होता है इसका मतलब होता है जहाँ इंजेक्शन लगाते हैं, इंजेक्शन से गांठ पड़ जाती है तो उस गांठ को दूर करने का ये काम करती है। कई बार ऐसा होता है डॉक्टर इंजेक्शन लगा देते हैं और इंजेक्शन ठीक तरीके से नहीं लग पाता, तो उस कंडीशन में गांठ बन जाती है, तो उसको दूर करने का काम ये करती है। जैसे आप इस पिक्चर में देखते हैं यहाँ पर ब्लड क्लोट हो गया है, तो इसको जो है ब्लड को पतला करके बहाने का काम ये करती है। फिर नेक्स्ट हमारी cream आती है इचगार्ड cream. दोस्तों ये इचगार्ड cream जो होती है इसका काम जो होता है एथलेटिक्स फुट में होता है। जैसे हमने आपको बताया एथलेटिक्स फुट का मतलब होता है पैरों के पंजों के बीच में जो है इन्फेक्शन हो जाता है, जिसे हम खरवे बोलते हैं, तो उसमें ये काम करती है। या फिर सेरोसिस, सेरोसिस जो हो जाता है चेहरे पर या कहीं भी बॉडी पर जो पपड़ी छूटने लगती है तो उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। फिर हमारी अगली आती है मूव cream. दोस्तों ये मूव cream जो है इसका जो काम होता है वो भी पेन को दूर करने का होता है, दर्द को दूर करने का। जब मस्कुलर पेन होता है बॉडी में, पूरी बॉडी में, तब इसका इस्तेमाल किया जाता है। या फिर अर्थराइटिस, अगर किसी को गठिया का दर्द होता है तब भी हम इसको इस्तेमाल में लेते हैं। फिर फिर उसके बाद हमारी लास्ट cream आती है बोरोलिन cream. दोस्तों ये बोरोलिन cream जो होती है ये एक आयुर्वेदिक एंटीसेप्टिक cream होती है। इसका काम जो होता है वो क्रैक लिप्स होता है। क्रैक लिप्स का मतलब होठ फटने में ये इस्तेमाल में ली जाती है। या फिर रफ स्किन, रूखी स्किन जो होती है हमारी त्वचा जो खुश्क हो जाती है, उसमें भी हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों हमने सभी तरह के आपको Creams के बारे में बता दिया है। अगर आपको हमारी दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो इस Video को लाइक ज़रूर करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।